Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएँगे ये पत्ती वाला doormat. अगर ये मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और हमें कमेंट कीजिए, मेरी वीडियो को शेयर कीजिए। आइए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें इकतीस फंदे डाले हैं, थर्टी वन, और ये तीस फंदों में नहीं बनेगा। या तो आप इकतीस डालें या फिर इकतालीस डालें, यानी कि एक ज़्यादा होना चाहिए। या आप इसे इक्यावन फंदे में बना लें, इकसठ फंदे में बना लें। और देखिए इसकी मैंने एक रो निकाल ली है। अब हम दूसरी रो निकालेंगे। इसके हमें चौदह फंदे बुनने हैं पहले, दो चार छः आठ दस। देखिए चौदह फन चौदह फंदे मुझे इस तरह बुनने हैं। उसके बाद बीच में डिजाइन बनेगी, उसके बाद फिर चौदह फंदे इस तरह बुनने। ये देखिए मैंने दस फंदे बुन लिए हैं। ये ग्यारह, बारह, तेरह और एक ये चौदह। देखिए मैंने चौदह फंदे बुन लिए हैं। और इस तरफ एक दो तीन चार पाँच छः सात, देखिए इस तरफ भी मेरे ये चौदह फंदे फंदे छूट गए हैं और ये तीन फंदे बीच में बचे हुए हैं। देखिए धागा पलट के और इन ये तीन फंदे हैं, एक इसमें ये इस धागे में डाल के सराई, उसके बाद ये तीसरे वाले बीच का एक छोड़ देना है और ये तीसरे वाले में डाल के इस तरीके से और बुन लेना है। ये देखिए देखिए तीसरा दो फंदे हम मैंने बुन ली। अब देखिए जो पहला फंदा है उसको हम ऐसे उतार देंगे और इस फंदे को इस सिलाई पर रख के और इस फंदे को इसके ऊपर से ऐसे निकाल देंगे। निकालने के बाद इस फंदे को इसमें ले लेंगे और जो लास्ट का फंदा बचा उसको उतार देंगे। उससे नाई फंदा, फंदे में कोई दिक्कत नहीं होगी। इसमें इसको इसी के ऊपर से उतार देना है। और बाकी के हमें ये पूरी रो फिर से इसी तरीके से जिस तरह से मैंने ये चौदह फंदे बुने हैं उसी तरीके से इधर बुनना है। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये पूरी रो निकाल ली है। अब जो हम दूसरी रो ये बनाएँगे इसे पूरी इसी तरीके से सिंपल बना लेनी है पूरी रो। सीधी रो में हम डिजाइन बनाएँगे और उल्टी रो को उल्टा ही बुन देंगे। ये देखिए मेरा जो डिजाइन वाला फंदा है उसको भी हम इसी तरीके से बुन लेंगे। पहले मैंने यहाँ पे चौदह फंदे बुने थे, अब ये तेरह फंदे बुन लिए। और उसके बाद देखिए ये बीच में डिज़ाइन है। और अब फिर से हम उसको पहली रो की तरह ये पहला फंदा उठाएँगे इस, इस पे और ये एक बीच का छोड़ के, ये वाला बीच का छोड़ दिया और दूसरे पे ये सिलाई को डाल के और देखिए इस तरीके से इसको निकाल लेंगे। और जो पहला फंदा है उसको हम उतार देंगे ऐसे और इसको हम इसी इसी सिलाई पर ले लेंगे। और जो दूसरा फंदा था मेरा उसे हम इसके ऊपर से ऐसे निकाल के और इस फंदे को हम इस पे ले लेंगे और जो तीसरा फंदा है वो हम छोड़ देंगे यहीं पे। देखिए अब जो बाकी के ये तेरह फंदे बचे हैं उन्हें हम इसी तरीके से बुन लेंगे और उसके आगे वाली जो रो है उसको हम इसी तरीके से बिल्कुल सिंपल। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरी डिज़ाइन बनने लगी है। यहाँ से देखिए ये पत्ती की तरह बनेगी ऊपर की तरफ। जैसे ही हम सीधे तरफ इधर रो में आएँगे तो यहाँ से फंदे घटाएँगे, यानी कि हमें ये तीन तीन में से तीन का एक कर लेना है इधर से।
और बाकी की उल्टी रो इसी तरीके से बनाएँगे बिल्कुल, और ऐसे ही मेरी ये पत्ती बनेगी। देखिए फ्रेंड्स, अब हम यहाँ से कलर चेंज करेंगे। मैंने ये उल्टी सीधी दस रो निकाल ली है, यानी कि एक ही तरफ़ से उल्टी उल्टी दस रो निकालनी है। देखिए ये मेरा इतना बन गया। अब यहाँ से हम जैसे जैसे कि मेरा इसमें ये कलर लगा हुआ है पिंक, इसी तरीके से हम इस वाले में भी पिंक कलर लगाएँगे। देखिए यहाँ से हम कलर चेंज कर लेंगे और कलर चेंज करने के बाद ये देखिए जब हम कलर चेंज कर लेंगे फिर भी हमें उसी तरीके से इसको बनाना है। ये तीन फंदे का एक फंदा करना है बीच वाला। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मेरे ये यहाँ से इकतीस फंदे डाले थे मैंने, यहाँ से ये डिज़ाइन बनाते हुए मेरे अब ये पाँच फंदे बचे हैं। देखिए अब इन पाँच फंदों को बुन के उसके बाद हम उतार देंगे। देखिए अभी भी हमें उसी तरीके से डिज़ाइन बनानी है जिस तरीके से मैंने शुरुआत से बनाई है। ये देखिए अब मेरे तीन फंदे और बचे हैं। अब इन तीनों फंदों को हम उल्टी तरफ़ से बुन लेंगे। और देखिए अब सीधी तरफ़ से इसको हम देखिए तीन बचे हैं मेरे, ये तीनों में से उसी तरीके से इसको भी हम बना लेंगे। देखिए और इसको इस पर डाल के फिर इस फंदे को इसके ऊपर से उतार देंगे और ये वाला बीच का निकल आएगा, इसको छोड़ देंगे। देखिए अब मेरा ये लास्ट तक बन चुका है। मैंने ये धागा यहाँ से निकाल लिया और उसके बाद इसको इसमें डाल के और खींच देंगे। देखिए अब मेरा ये बन गई पत्ती। ऐसे ही आप बड़ी सी पत्ती बना लें, उसका doormat बना सकते हैं।